नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
चंद महीनों में इतनी नियुक्तियाँ होगी जो 20 सालों में नहीं हुई, cm Hemant. Jharkhand में शहीद निर्मल महतो की बहत्तरवीं जयंती मनाई गई। इस मौके पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता समेत अन्य ने उन्हें उनके समाधि स्थल पर श्रद्धांजलि दी है। मौके पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने विपक्ष पर जमकर हमला बोला। इस दौरान उन्होंने कहा है कि चंद महीने में इतनी नियुक्तियां होगी जितना 20 सालों में नहीं हुई। बता दें, Jharkhand आंदोलनकारी झामुमो नेता शहीद निर्मल महतो की बहत्तरवीं जयंती पर कदमा उद्यान स्थित उनके समाधि स्थल पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने श्रद्धांजलि अर्पित की। इस दौरान कैबिनेट मंत्री चंपई सोरेन, स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के अलावा कई जेएमएम नेता मौजूद रहे। शहीद निर्मल महतो की जयंती पर निर्धारित समय से मुख्यमंत्री एक घंटे विलंब पहुंचे। सोनारी एयरपोर्ट से सड़क मार्ग होते हुए वे कदमा उद्यान पहुंचे और वहां निर्मल महतो की मूर्ति पर माल्यार्पण किया। बता दें, मुख्यमंत्री ने साफ तौर पर कहा है कि केंद्र Jharkhand की मदद नहीं करता है। पिछली सरकार पर उन्होंने निशाना साधते हुए कहा है कि 20 साल में पिछली सरकार ने राज्य को खोखला करने का काम किया। वर्तमान में सरकार जब अच्छा काम कर रही है तो बाहर से आए चंद लोगों के जरिए और कुछ आदिवासी नेताओं का सहारा लेकर मामला दर्ज किया जा रहा है। Jharkhand में दिसंबर के महीने में अच्छी खासी सर्दी पड़ती है, लेकिन राजधानी Ranchi समेत राज्य के अधिकांश हिस्सों में क्रिसमस के दिन 25 दिसंबर को लोगों को सर्दी के मौसम में भी गर्मी का एहसास हो रहा था। रविवार को दोपहर बाद आसमान में थोड़े बादल दिखे, ठंड का एहसास लोगों को कम हुआ। बता दें, मौसम केंद्र ने अभी बताया है कि अगले पाँच दिनों तक Ranchi का मौसम कैसा रह सकता है। इसमें बताया गया है कि 26 दिसंबर से न्यूनतम और उच्चतम तापमान में गिरावट शुरू हो जाएगी। 26 दिसंबर को अधिकतम तापमान 28 डिग्री और न्यूनतम तापमान 13 डिग्री सेल्सियस रह सकता है। वहीं 27, 28 और 29 दिसंबर को अधिकतम तापमान घटकर क्रमशः 27 डिग्री, 26 डिग्री और 25 डिग्री सेल्सियस रह जाएगा। इसी तरह न्यूनतम तापमान में भी एक एक डिग्री की गिरावट दर्ज की जाएगी। मुख्यमंत्री आमंत्रण कप फुटबॉल प्रतियोगिता 26 दिसंबर से मोराबादी के बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम में राज्य स्तरीय मुख्यमंत्री आमंत्रण कप फुटबॉल प्रतियोगिता 26 से 29 दिसंबर तक आयोजित किया जाएगा। समापन समारोह के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और प्रतियोगिता का उद्घाटन खेल मंत्री हफीजुल हसन करेंगे। इसमें विजेता टीम को तीन लाख रुपए और उप विजेता को दो लाख रुपए का पुरस्कार दिया जाएगा। शनिवार को एस्ट्रोटर्फ हॉकी स्टेडियम में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में खेल निदेशालय के अवर सचिव देवशंकर दास ने इसकी जानकारी दी। खेल निदेशक ने बताया है कि तीसरे और चौथे स्थान पर आने वाली टीम को भी पचास पचास हजार रुपये पुरस्कार और पहले और तीसरे स्थान पर आने वाली टीम के खिलाड़ियों को फुटबॉल किट प्रदान किया जाएगा।
स्कूली बच्चों को लेकर हुंडरू फॉल जा रही बस Ranchi में पलटी, 20 बच्चे घायल। क्रिसमस 25 दिसंबर के दिन Jharkhand की राजधानी Ranchi स्थित हुंडरू फॉल घूमने आए बिहार के स्कूली बच्चों से भरी एक बस सिकंदरी में पलट गई। इसमें कम से कम 20 बच्चे घायल हो गए हैं, जबकि चार से पाँच बच्चों को थोड़ी ज़्यादा चोट आई थी। सभी को उन्हें Rajendra institute of medical science RIMS refer कर दिया गया। बाकी बच्चों का थाना परिसर में ही स्थानीय डॉक्टर कंपाउंडर की मदद से प्राथमिक उपचार किया गया। बता दें, बस में सवार बच्चों ने बताया कि ड्राइवर की लापरवाही से बस दुर्घटनाग्रस्त हुई। ड्राइवर से कई बार कहा गया कि स्पीड कम रखे, लेकिन वह मान नहीं रहा था। ये सभी बच्चे हुंडरू फॉल घूमने जा रहे थे। जयराम महतो ने कहा, किडनी बेच देना लेकिन जमीन नहीं। रामगढ़ जिला अंतर्गत चितरपुर प्रखंड क्षेत्र के सांडी स्थित डीएवी ग्राउंड में झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति द्वारा रविवार को शहीद निर्मल महतो की जयंती सह क्रांतिकारी युवा सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि युवा टाइगर जयराम महतो शामिल हुए। उन्होंने शहीद निर्मल महतो के चित्र पर पुष्प चढ़ाकर श्रद्धा सुमन अर्पित किया। इसके बाद सभा को संबोधित करते हुए कहा है कि जिस तरह Jharkhand की खनिज संपदा कीमती है, उसी तरह यहाँ की ज़मीन भी अनमोल है। इसलिए अगर ज़रूरत पड़ी तो किडनी बेच देना, लेकिन अपनी ज़मीन नहीं बेचना। जयराम महतो ने कहा है कि Jharkhand बनने के लिए यहाँ के हज़ारों लोगों ने कुर्बानी दी, राज्य के विकास के नाम पर ज़मीन भी दिए, लेकिन स्थानीय लोगों को इसका कोई लाभ नहीं मिला। आज जितने भी बड़े बड़े भवन बने हैं वह सब गैर झारखंडियों का है। यहाँ बाहरी भाषा के लागू होने से स्थानीय भाषा लुप्त हो जाएगा। कोरोना के नए वेरिएंट से निपटने का दावा कर रही सरकार, लेकिन सच्चाई दूर। सरकार दावे कर रही है कि कोरोना के नए वेरिएंट से लड़ने के लिए उसकी तैयारी पूरी है, लेकिन वैक्सीनेशन के आंकड़े इनकी गवाह नहीं दे रहे। कोरोना संक्रमण से बचने के लिए वैक्सीन की बूस्टर डोज जरूरी बताई जा रही है, लेकिन राज्य में इसे लेने वालों की संख्या काफ़ी कम है। बता दें, Jharkhand में अभी तक लगभग 10 प्रतिशत वयस्कों को ही बूस्टर डोज लग पाई है। कोरोना का सबसे अधिक खतरा बुजुर्गों को है, लेकिन अभी तक महज ग्यारह प्रतिशत बुजुर्गों ने ही सतर्कता डोज ली है। अगर जिलों की बात करें तो 10 जिले ऐसे हैं जहां 10 फीसदी से भी कम बुजुर्ग ने कोरोना वैक्सीन की बूस्टर डोज ली है, जिसमें चतरा, गढ़वा, गिरिडीह और कोडरमा में तो बूस्टर डोज लेने वाले बुजुर्गों की संख्या पाँच फीसदी से भी कम है। मुख्य सचिव ने सभी जिलों को डीसी को लिखा पत्र, कोरोना से निपटने के लिए रहे तैयार। विश्व के कई देशों में कोरोना के नए सब वेरिएंट बी एफ सात के बृहत रूप लेने और भारत में भी इस सब वेरिएंट के मरीज मिलने के बाद देश में अलर्ट की स्थिति है। कोरोना को लेकर भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय से मिला दिशा निर्देश पर राज्य के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने सभी जिला के डीसी और सिविल सर्जन को पत्र लिखकर कोरोना के संभावित खतरे को कम करने के लिए विस्तृत दिशा निर्देश दिए, जिसमें मास्क का उपयोग, हाथ और श्वसन स्वच्छता और शारीरिक नियमों का पालन करने के लिए लोगों को जागरूक करने, टेस्टिंग और टीकाकरण को बढ़ाने के साथ साथ किसी भी संभावित आपदा स्थिति से निपटने के लिए सभी तैयारियां पूरी कर लेने को कहा गया है।
Jharkhand में जनवरी से स्कूलों में मास्क लगाना अनिवार्य, इसी सप्ताह जारी होगा गाइडलाइन। Jharkhand के स्कूलों में जनवरी से मास्क लगाना अनिवार्य होगा। वहीं स्कूलों में हाथ धोने से लेकर सैनिटाइजेशन की व्यवस्था रहेगी। सर्दी, खांसी और बुखार से पीड़ित बच्चे या शिक्षकों को स्कूल नहीं आने की छूट दी जाएगी। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग फिर से गाइडलाइन जारी करने की तैयारी कर रहा है। इसी सप्ताह गाइडलाइन जारी कर दी जाएगी। कोरोना की अगली लहर को देखते हुए एहतियातन यह निर्णय लिया जा रहा है। बता दें, कोरोना की आशंका को देखते हुए विभाग फिर से पाठ्यक्रम जल्द से जल्द पूरा करने का शिक्षकों को निर्देश देगा। 9 से 11 जनवरी तक पहली से सातवीं के छात्र छात्राओं के अर्धवार्षिक परीक्षा का शेड्यूल तय है। इसमें भी बच्चों को सोशल डिस्टेंसिंग के आधार पर बैठाने की व्यवस्था की जाएगी। वहीं स्कूलों में नियमित क्लास में भी इसका पालन होगा। हालांकि स्कूलों में मध्याह्न भोजन पूरी साफ सफाई से बनता रहेगा। इस पर राज्य सरकार द्वारा निर्णय लिए जाने के बाद दूसरा फैसला लिया जाएगा। प्रशिक्षित अमीनों की जल्द बहाली करे सरकार। Jharkhand प्रशिक्षित अमीन एसोसिएशन का मिलन समारोह केंद्रीय संयोजक अमन तिवारी के नेतृत्व में रविवार को आयोजित हुआ। इसमें शिक्षित अमीनों की अस्थायी बहाली की मांग की गई। अमन तिवारी ने कहा है कि 2017 में पिछली सरकार ने अस्थायी अमीनों की बहाली की थी। उस वक्त पूरे राज्य में प्रशिक्षित अमीनों की संख्या अपेक्षाकृत कम थी। रिक्त सीट के अनुपात में अभ्यर्थी की कमी थी, जिसके कारण काफ़ी सीटें रिक्त रह गई। इसके बाद राज्य के कई कॉलेजों में एक वर्षीय सर्टिफिकेट कोर्स की शुरुआत हुई। तब से लेकर अभी तक हजारों की संख्या में प्रशिक्षित अमीन बेरोजगार बैठे हैं। पंकज मिश्रा की और बढ़ेगी मुश्किलें। cm Hemant सोरेन के बरहेट विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा की मुश्किलें अभी और बढ़ सकती है। ईडी ने साहेबगंज के मुफस्सिल थाने में दर्ज केस को भी टेक ओवर किया है और उसमें मनी लॉन्ड्रिंग की जांच शुरू कर दी है। बता दें, मुख्यमंत्री के बरहेट विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा की मुसीबतें और बढ़ेगी। एजेंसी ने नवंबर महीने में साहेबगंज के विजय हांसदा के द्वारा अवैध खनन के मामले दर्ज एफआईआर को भी टेक ओवर करते हुए मनी लॉन्ड्रिंग की जांच शुरू कर दी है। एक केस साहेबगंज के मुफस्सिल थाना में दर्ज कराई गई थी। Jharkhand भाजपा कोर कमेटी की हुई बैठक। Jharkhand भाजपा की कोर कमेटी की बैठक हुई। इस बैठक में संगठन को धारदार बनाने, वर्तमान हेमंत सोरेन सरकार के नेतृत्व वाली महागठबंधन की सरकार की नाकामियों को जनता के बीच ले जाने के साथ साथ जन सरोकार के मुद्दे और विधि व्यवस्था को मुद्दा बनाकर लगातार आंदोलन करने की रणनीति पर विचार विमर्श किया गया। इस बैठक में भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महामंत्री सुनील बंसल, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष और राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश, भाजपा विधायक दल के नेता और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी आदि उपस्थित थे।
क्रिसमस के मौके पर Ranchi में लगा न्यू ईयर मेला। राजधानी Ranchi में क्रिसमस के मौके पर न्यू ईयर मेला का आगाज हुआ। ऐतिहासिक मोराबादी मैदान में स्थित शहीद संकल्प चिल्ड्रेन पार्क के टीम एस ने नए अंदाज में नए वर्ष 2023 का आगाज करने की तैयारी की है। टीम एस ने शहीद संकल्प चिल्ड्रेन पार्क में न्यू ईयर मेला का आयोजन किया है, जिसमें अनोखे स्टॉल लगाए गए। बच्चों से बड़े तक के लिए कई प्रतियोगिता का आयोजन भी किया गया है। साथ ही दर्शकों के लिए मनोरंजक कार्यक्रमों की व्यवस्था की गई है। क्रिसमस के मौके पर 25 दिसंबर को शहीद संकल्प चिल्ड्रेन पार्क में कविता पाठ प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। इसमें कई लोगों ने अपनी कविता का पाठ भी किया। विराट कोहली को रोल मॉडल मानते हैं world cup winner Sujit Munda. जीवन में कभी निराश नहीं होना है, मेहनत और लगन के बल पर सफलता पाई जा सकती है, ये कहना है Jharkhand के जसप्रीत बुमराह के नाम से चर्चित सुजीत मुंडा का, जो वर्ल्ड कप जीतकर Ranchi लौट आए हैं। Ranchi एयरपोर्ट पर उतरने के बाद उनका भव्य स्वागत किया गया, रैली भी निकाली गई। जानकारी हो कि सुजीत मुंडा ब्लाइंड क्रिकेट की टीम इंडिया के सदस्य हैं। वह टीम में विशेष तौर पर गेंदबाजी करते हैं, लेकिन ब्लाइंड क्रिकेटर के रूप में टीम इंडिया में ऑलराउंडर की भूमिका निभाते हैं। बता दें, पहले वो एथलेटिक्स के प्लेयर थे और 2014 में स्टेट लेवल ब्लाइंड क्रिकेट खेलना शुरू किया। उन्होंने कहा है कि तभी से मेरे मन में यह बात थी कि एक दिन इंडिया टीम की जर्सी पहननी है और वर्ल्ड कप जीतकर लाना है। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से ज़्यादा उनकी पत्नी के बारे में गूगल कर रहे लोग। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष और Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन 29 दिसंबर 2022 को हेमंत सोरेन की अगुवाई वाली झामुमो कांग्रेस राजद की महागठबंधन सरकार के तीन साल पूरे हो जाएंगे। Jharkhand के मुख्यमंत्री और हेमंत सोरेन के बारे में सर्च इंजन गूगल पर लोग तरह तरह से जानकारी जुटाने की कोशिश करते हैं। आइए आज हम आपको बता रहे हैं कि Jharkhand के मुख्यमंत्री और हेमंत सोरेन के बारे में लोग क्या क्या सर्च करते हैं। बता दें, हेमंत सोरेन का नाम गूगल में डालेंगे तो आपको पता चलेगा कि सबसे ज़्यादा लोग उनकी पत्नी के बारे में जानना चाहते हैं। 45 सेकेंड में सोलह लाख साठ हज़ार लोगों ने हेमंत सोरेन की पत्नी को सर्च किया है। इंटरनेट पर यूजर्स ने हेमंत सोरेन के पिता के बारे में भी जानकारी लेने की कोशिश की। वहीं उनकी पत्नी कल्पना सोरेन के पिता का नाम भी जानना चाहा। धुमकुड़िया 2022 में भदैत और आदिवासी समाज में महिलाओं की स्थिति पर हुई चर्चा। आदिवासी के वार्षिक गोष्ठी धुमकुड़िया 2022 के दो दिवसीय कार्यक्रम के पहले दिन का आगाज शनिवार 24 दिसंबर को 2022 को हुआ। इस बार इस पारंपरिक गोष्ठी का शुभारंभ ऑनलाइन किया गया। इस महोत्सव के पहले दिन विभिन्न विश्वविद्यालय के प्राध्यापक, युवा शोधार्थी, समाज सेवी और सामाजिक कार्यकर्ता सम्मानित हुए। इस कार्यक्रम में आदिवासी समाज की वर्तमान दशा और दिशा पर गंभीर विचार विमर्श किया गया।
साइबर क्राइम की राजधानी जामताड़ा में पुलिस की पाठशाला। साइबर क्रिमिनल की राजधानी जामताड़ा में पुलिस ने अनोखा अभियान छेड़ा है। क्षेत्र के युवाओं को साइबर क्राइम से दूर रहने के लिए पुलिस की पाठशाला शुरू की गई है। इस अनूठे अभियान के जरिए जामताड़ा की छवि को दूर करने का प्रयास किया जा रहा है। इस अभियान का मकसद गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना और साइबर ठगी से जुड़ी गतिविधियों के बारे में युवाओं में जागरूकता पैदा करना है। इसी संबंध में पुलिस उपाधीक्षक मजरूल हुड्डा ने बताया है कि पुलिस और जिला प्रशासन के संयुक्त पहल के तहत यह अभियान जिले की 118 पंचायतों के पुस्तकालयों में चलाया जा रहा है। पकड़ में नहीं आया आदमखोर तेंदुआ। पिछले बारह दिनों से घूम रहे आदमखोर तेंदुआ का आतंक कायम है, लेकिन उसे पकड़ने में अभी तक वन विभाग नाकाम साबित हुआ है। पकड़ने की बात तो दूर, अभी तक वन विभाग के कैमरे में तेंदुआ का चित्र भी नहीं आ सका। हर दिन तेंदुआ के संभावित हमले एवं आवागमन के मार्ग पर कैमरा और पिंजरा लगाया जा रहा है, लेकिन हर बार तेंदुआ पकड़ से बाहर ही रह रहा है। रंका और चीनिया के सीमांत क्षेत्र में तेंदुआ की गतिविधियां लगातार चल रही है। वहीं कुछ ग्रामीण और जानकारों का मानना है कि तेंदुआ की संख्या एक से अधिक हो सकती है, क्योंकि तेंदुआ के हमले की घटनाएं एक स्थान पर नहीं बल्कि अलग अलग स्थान पर हो रही है। राज्यपाल रमेश बैस परिवार संग खूंटी के पेरवा घाघ पहुंचे। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस रविवार को परिवार संग खूंटी के पेरवा घाघ पहुंचे। यहां उन्होंने घूम घूम कर जलप्रपात एवं आसपास के प्राकृतिक सौंदर्य का आनंद लिया। वे पेरवा घाघ की घटनाओं को देखकर मंत्रमुग्ध हुए। उन्होंने कहा है कि यह जगह बहुत सुंदर है तथा प्राकृतिक सौंदर्य से परिपूर्ण है। उन्होंने परिवार संग वोटिंग का भी मजा लिया। बता दें, इस मौके पर डीसी शशि रंजन ने उन्हें पेरवा घाघ के विकास के लिए किए जाने वाले कार्य योजनाओं की जानकारी दी। उन्होंने बताया कि पेरवा घाघ में हैंगिंग ब्रिज बनाने की भी योजना है। एक बाइक पर चार लड़कों को सफर करना पड़ा भारी, दो की मौत। कोडरमा जिला अंतर्गत मरकच्चो बरियाडीह मुख्य मार्ग स्थित पीपरडीह के समीप एक मिनी ट्रक की चपेट में आने से बाइक सवार दो लोगों की मौत हो गई, जबकि दो नाबालिग गंभीर रूप से घायल हैं। मृतकों की पहचान तेलोडीह पंचायत की बिचरिया निवासी अंशु कुमार उन्नीस वर्षीय पिता रामेश्वर यादव व शशिकांत कुमार चौदह वर्षीय पिता नारायण दास के रूप में हुई है। वहीं घायलों में नीरज कुमार चौदह वर्षीय व नरेश यादव तेरह वर्षीय शामिल हैं। इसी बीच ग्रामीणों ने मुआवजा की मांग को लेकर दो जगह घटनास्थल तथा दरदाही चौक पर सड़क को जाम कर दिया। डेढ़ घंटे बाद आश्वासन के बाद जाम को हटाया गया। शहीदों के अरमान और सपनों के अनुकूल बना रहे Jharkhand मुख्यमंत्री। शहीद निर्मल महतो के बहत्तरवें जन्मदिन के अवसर पर जमशेदपुर के कदमा स्थित उलियान में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें श्रद्धांजलि दी। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने शहीद निर्मल महतो के आवास स्थित उनके स्मारक पर भी पुष्पांजलि अर्पित किया और परिजनों से मुलाकात की।
इस दौरान उन्होंने कहा है कि वीर शहीद निर्मल महतो की जयंती पर आज पूरा राज्य उन्हें याद और नमन कर रहा है। वे Jharkhand अलग राज्य आंदोलन के प्रणेता थे। उन्होंने अपने नेतृत्व क्षमता से Jharkhand अलग राज्य आंदोलन और संघर्ष को ताकत और धार दी है। इस खातिर उन्होंने अपनी कुर्बानी भी दे दी। Jharkhand अलग राज्य आंदोलन में उनके योगदान को कभी भुलाया नहीं जा सकता। हमें उनके सपनों और बताए गए पद चिन्हों पर चलकर Jharkhand का नवनिर्माण करना है। लोहरदगा में छह युवकों ने किया सामूहिक दुष्कर्म। लोहरदगा जिला अंतर्गत कुड्डू थाना क्षेत्र की रहने वाली एक युवती के साथ आधा दर्जन युवकों ने सामूहिक दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया है। पीड़िता शाम में किसी तरह गांव पहुंची और मामले की जानकारी ग्रामीणों को दी। ग्रामीणों की सहयोग के बाद पीड़िता कुड्डू थाना पहुंची और आधा दर्जन युवकों के खिलाफ सामूहिक दुष्कर्म का मामला दर्ज कराया। शिकायत मिलते ही पुलिस ने पीड़िता को मेडिकल जांच के लिए लोहरदगा भेज दिया है। वहीं मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है। सरायकेला में 21 करोड़ से आठ सड़कों होंगे चकाचक। मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत सरायकेला खरसावां जिले की आठ प्रमुख सड़कों को सुदृढ़ीकरण किया जाएगा। इस आठ सड़कों के सुदृढ़ीकरण पर करीब 21 करोड़ रुपए खर्च होंगे। ग्रामीण कार्य विभाग ने इस सड़कों के सुदृढ़ीकरण की मंजूरी देते हुए निविदा की प्रक्रिया भी शुरू कर दी है। जानकारी के अनुसार इन सड़कों का सुदृढ़ीकरण कार्य एक से डेढ़ वर्ष के भीतर पूर्ण कर लिया जाएगा। आठ ग्रामीण सड़कों के सुदृढ़ीकरण से बड़ी आबादी को आवागमन में सुविधा होगी। सोमवार को दिल्ली पहुंचेंगे ताजिकिस्तान में फंसे मजदूर। ताजिकिस्तान में फंसे Jharkhand के हजारीबाग, बोकारो और गिरिडीह के सभी चौवालीस मजदूरों की वतन वापसी पक्की हो गई है। मजदूर ताजिकिस्तान से सोमवार को दिल्ली पहुंचेंगे। विमान मजदूरों को लेकर करीब साढ़े दस बजे ताजिकिस्तान से भारत के लिए उड़ान भरेंगे और लगभग एक बजे दिल्ली एयरपोर्ट पर लैंड करेंगे। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले ताजिकिस्तान में फंसे Jharkhand के विभिन्न जिलों से ताल्लुक रखने वाले चौवालीस मजदूरों ने सोशल मीडिया के माध्यम से भारत सरकार से वतन वापसी की गुहार लगाई थी। रबिता पहाड़ीन हत्याकांड मामला। चर्चित रबिता हत्याकांड में बोरियो पुलिस ने जांच के क्रम में आरोपी और मृतका के 22 साक्ष्यों को फोरेंसिक जांच के लिए विधि विज्ञान प्रयोगशाला Ranchi भेजा है। थाना प्रभारी जगन्नाथ पान ने बताया है कि आरोपी का खून से सना कपड़ा, हत्या में प्रयोग किए गए हथियार, मृतका के बाल, कपड़े सहित 22 साक्ष्यों को लेकर एएसआई अरुण कुमार राय को Ranchi भेजा गया है। हजारीबाग में कब्र खोदकर लीवर और किडनी निकालते दो पकड़े गए। केरेडारी थाना के जोगो गांव में रविवार की देर शाम मुस्लिम समुदाय के लोगों ने एक महिला और एक पुरुष को गांव के कब्रिस्तान से कब्र की खुदाई करते पकड़ा। बाद में केरेडारी थाना प्रभारी साधन चंद्र गोराई ने पकड़े गए दोनों आरोपियों को अपने कब्जे में ले लिया।
स्थानीय लोगों ने बताया कि पकड़ी गई महिला केरेडारी थाना क्षेत्र के ग्राम सलगा की है। वहीं दूसरा व्यक्ति महिला का साथी सिमरिया थाना क्षेत्र के डांडी एंदला गांव के रूप में पहचान किया गया। दोनों से पूछताछ किए जाने पर दोनों ने जोको गांव में कब्रिस्तान से तीन कब्र में जादू टोना को लेकर कुछ विशेष सामग्री डालने की बात कबूला है, जबकि मुस्लिम समुदाय ने रविवार को दफना किए गए एक सत्रह वर्ष के लकड़े का किडनी आदि निकाल लेने का आरोप लगाया है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.